ओम शांति। आज 10 जून 2023 के साकार मधुर महावाक्य है। आज की मधुर मुरली में बाबा ने हम सबको याद दिलाया, अशरीरी बनने की ड्रिल नंबर वन ड्रिल है। बाबा ड्रिल टीचर है। बच्चों को कहते हैं स्वधर्म में टिको, अशरीरी भव, मेरी याद में रहो तो माया जीत बन जाएंगे। ये बात स्वयं शिव बाबा कहते हैं कि मैं स्वयं तुम्हारे साथ हूँ तो जीत तुम्हारी निश्चित है। जिनके साथ साक्षात परमात्मा है उनकी जीत होनी ही है। बाबा आकर याद दिलाते कि मैंने ही आकर तुम्हें सत्य गीता ज्ञान दिया, राजयोग सिखाया। यादगार है मटकी तोड़ी, गोपियों के वस्त्र चुराए। इनका अर्थ स्पष्ट करते बाबा ने कहा, बाबा आकर विकारों की मटकी को तोड़ते हैं और कहते हैं मैं तुम्हें स्वर्ग का राजभाग दूंगा, इसलिए मुझे याद करो। मैं स्वयं तुम बच्चों को पढ़ाने के लिए आता हूँ। गाते हैं यदा यदा ही धर्मस्य, ये इस समय का ही यादगार है, पर कोई भी नहीं जानते कि बाबा स्वयं आए हैं। विघ्नों के बीच में भी आपको घबराना नहीं। भले विघ्नों की ये दुनिया है, विघ्न आएंगे चले जाएंगे। कहते हैं श्री कृष्ण ने चौथ का चंद्रमा देखा तभी उन्हें बहुत कलंक लगे। जितने कलंक लगते हैं उतने आप कलगीधर बनते हैं। आप बच्चों को विघ्नों की परवाह नहीं करनी है, क्योंकि आपकी मदद करने वाले स्वयं शिव बाबा हैं। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, अशरीरी बनने के ड्रिल नंबर वन ड्रिल है। इससे वायुमंडल में सन्नाटा छा जाता है। बाप का डायरेक्शन है, इसी ड्रिल का अभ्यास करो। अशरीरी बनने के ड्रिल नंबर वन ड्रिल है, इससे वायुमंडल में सन्नाटा छा जाता है। बाप का डायरेक्शन है, इसी ड्रिल का अभ्यास करो। क्वेश्चन है, दुनिया के अनेक विघ्नों के बीच रहते हुए एक रस और खुशी में कौन रह सकता है? दुनिया के अनेक विघ्नों के बीच में रहते हुए एक रस और खुशी में कौन रह सकता है? जो किसी भी विघ्न की परवाह नहीं करते। तुम्हारे दुश्मन तो अनेक हैं, विघ्न डालेंगे, कलंक लगाएंगे, गाली देंगे। याद रहे, कलंक लगने से तुम कलगीधर बनते हो। कहते श्री कृष्ण ने चौथ का चंद्रमा देखा, लेकिन उस पर कलंक लगे, लेकिन अब तुम बच्चों पर बहुत कलंक लगते हैं। अंत में तुम कहेंगे, हे भारतवासियों देखो तुमने बहुत कलंक लगाए, हम अब कलगीधर बनते हैं। भले आपने कलंक लगाए, लेकिन हम कलगीधर बनते हैं। ओम शांति। बच्चों प्रति शिव बाबा का फरमान है। शिव बाबा कहते मैं ड्रिल टीचर हूँ ना। कहते अशरीरी भव, बच्चे स्वधर्म में टिक जाओ, मन मना भव, माम एकम याद करो। ये तो जानते हो अब धर्म की ग्लानि है। गीता में है यदा यदा ही। ये श्लोक जन्म जन्मांतर हम गाते आए। जब से भक्ति मार्ग शुरू हुआ गीता का पाठ करते आए, शिव बाबा की पूजा करते आए। वही शिव बाबा कहते हैं जिनकी पूजा करते आए, वही शिव बाबा कहते हैं माम एकम याद करो। तुम पर फिर से माया का परछाया पड़ गया। अब मैं आया हूँ माया पर जीत पहनाने के लिए, इसलिए मन मना भव, क्योंकि तुम्हें वापस जाना है मेरे परम धाम में। अगर श्री कृष्ण होता तो बच्चे कहते, तो होता तो कहते मध्याजीत भव। बाबा कहते मन मना भव और वो कहते मध्याजीत भव। श्री कृष्ण को श्री कृष्णपुरी में याद करो। ज्ञान का दाता कोई श्री कृष्ण नहीं, वो तो सदा शिव है। शिव की पूजा होती है, उन्हें परमात्मा कहा जाता। तो हम आत्माओं को वहाँ जाना है, इसलिए बाबा ड्रिल सिखाते। यह नंबर वन ड्रिल, मन मना भव, अशरीरी भव। तुम सब ब्राह्मण उनको याद करेंगे। अगर कोई शूद्र यहाँ और कोई ख्यालात से बैठा होगा तो वायुमंडल को खराब कर देगा। उस एक को जब याद करते हैं तो सन्नाटा छा जाता है। जैसे कोई मरता है तो सन्नाटा हो जाता, आत्मा के अशरीरी होने का प्रभाव पड़ता। बाबा कहते तुम आत्माओं को वापस ले जाता हूँ, काल एक आत्मा को ले जाता, मैं कालों का काल हूँ, मैं सबको ले जाने आया हूँ। मैं आता हूँ साधारण ब्रह्मातन में, मैं मनुष्य सृष्टि का बीज रूप हूँ, चैतन्य हूँ। मैंने गीता सुनाई, तुम्हारे पर अब कलश रखा है। देखो अब बाबा ने ज्ञान का कलश रखा है। श्री कृष्ण की गोपियों को भी कलश दिखाते हैं। कहते श्री कृष्ण ने मटकी तोड़ी, अब वो मटकी काहे की? तुम्हारे सिर पर जो विकारों की मटकी है उनको तोड़ते हैं, ज्ञान अमृत का कलश देते हैं। बाकी सत्युग में थोड़े कोई ऐसी बात हो सकती है। गोपियां तुम हो, गोपी वल्लभ की गोपियों पर जो जहर का कलश था वह फोड़ ज्ञान अमृत का कलश रखते हैं।
बाबा जहर का कलश तोड़कर ज्ञान अमृत का कलश रखते हैं, तो इसमें बुद्धि बहुत अच्छी चाहिए, तभी धारणा हो सकेगी। गोपियों का वल्लभ शिव बाबा है, श्री कृष्ण को वल्लभ नहीं कह सकते। लिखा है गोपियों को भगाया, बाप थोड़ा ही भगाएंगे, ये तो कायदा नहीं। बाबा समझाते, जब कोई महात्मा कहे शिवोहम तो बोलो एक तरफ कहते हो महात्मा यानी महान आत्मा, फिर अपने को परमात्मा अथवा शिवोहम क्यों कहते हो? महान आत्मा तो पवित्र आत्मा ठहरे। ये राज समझाना है। इसको ज्ञान का धर्म युद्ध कहा जाता। उनके पास है शास्त्रों की मत, तुम्हारे पास है श्रीमत। बाबा कहते मैं आता तब हूँ जब राजयोग सिखाना है। भारत के ऊपर सारा खेल है। हीरो हीरोइन का पार्ट भारतवासियों को ही मिला हुआ है। वास्तव में वंदे मातरम भी इन माताओं को कहा जाता। वो लोग तो भूमि को मातरम कहते, भूमि तो तत्व है, उनको थोड़ा ही माता कहा जाता। इस धरनी पर रहने वाली तुम माताएं हो, तुम्हें वंदे मातरम कहा जाता। वह भूमि को वंदे मातरम कहते तो भूत पूजा हो गई। अब तुम बच्चे योग बल से बादशाही लेते हो। लंबे काल तक जब आप बाबा को याद करते हो तो वो बल जमा हो जाता है। योग बल से बादशाही लेते हो। सब मेहनत करते रहते पवित्र बन बादशाही लेने के लिए। जिस तरफ साक्षात सर्वसमर्थ सर्वशक्तिवान है, उन्हीं की जीत होनी है। परमात्मा की महिमा बिल्कुल अलग है। वो आकर ड्रिल सिखाते, माँ में कम याद करो, और सब तुमको दुख देने वाले हैं, सब दुश्मन बन विघ्न डालते हैं। कोई नई बात नहीं, हमको कोई दुनिया की परवाह थोड़ा ही है। श्री कृष्ण के लिए कहते, चौथ का चंद्रमा देखा तब इतनी गाली खाई। कलंक जिन पर लगते हैं वही कलगीधर बनेंगे। फिर अंत में कहेंगे, अरे भारतवासियों, तुमने हमें कितनी गाली दी, देखो हम ये बन रहे हैं, राजभाग ले रहे हैं। लड़ाई के मैदान पर बहुत सहन करना पड़ता है, तो जो राजभाग देते हैं उन पर बलिहार जाना होता। ये शिव बाबा समझा रहे हैं। ये दादा अपने को भगवान नहीं समझते, इसलिए शिव बाबा कहते बच्चे ये तुम्हारा कल्प कल्प का पार्ट है। तुम भी कहेंगे जब जब धर्म की ग्लानि होती है तब बाबा आते हैं। जब जब धर्म ग्लानि होती है तब बाबा आते हैं। अब बाबा आया है, हम बाबा से वर्षा ले रहे हैं। निमंत्रण पत्र में भी लौकिक बाप के हद के वर्षे और पारलौकिक बाप के वर्षे वाली पॉइंट बहुत अच्छी लिखी हुई है। लौकिक बाप से हद का वर्षा, पारलौकिक बाप से बेहद का वर्षा, ये पॉइंट भी अच्छी लिखी है। बेहद बाप से बेहद का वर्षा मिलता है। लक्ष्मी नारायण को बेहद का वर्षा किसने दिया? बाबा ने दिया। तो ये सब समझने की बातें हैं। हमारा ये सितम सहन करने का पार्ट है। 21 जन्मों के लिए बादशाही मिलती है तो इसमें मेहनत करनी पड़ती है। गाया जाता son shows father, student shows teacher. अब तुम्हारा रियल पार्ट है, तुम समझा सकते हो वही हमारा बाप, टीचर, सतगुरु है। वो मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है, रचयिता है, सब जीवात्माओं का बाप है। उनको सर्वव्यापी कैसे कहेंगे? बाप तो ऊपर रहने वाला है, तभी तो दुख में याद करते हैं। वो आते तब हैं जब धर्म ग्लानि होती है। बाबा कहते हैं हमारी जन्मभूमि भारत के रहवासी जब दुखी हो जाते हैं तब मुझे आना होता। परमात्मा की जन्मभूमि भारत है, ये अक्षर कोई के मुख से कभी निकलेगा नहीं। अगर सब परमात्मा को हों तो सबकी जन्मभूमि भारत होगी। बाबा कहते सभी प्रिसेप्टर को भी मैं मुक्ति धाम ले जाता हूँ। जो धर्म पिताएं हैं, धर्म के उपदेशक हैं, उनको भी मैं मुक्ति धाम लेके जाता हूँ। जब उनको ये मालूम पड़े कि मुक्ति देने वाला बाबा है, वह भारत में जन्म लेते भारत बहुत बड़ा तीर्थ बन जाए। समझो सबको मालूम पड़े, परंतु आ कैसे सके? सभी तो भारत में आ ना सके, इतना तो अन्न नहीं है भारत में। ये सुनकर बहुत खुश होंगे, ओहो हमारा बाबा जो इन गुरुओं आदि को भी मुक्ति देते हैं, उनका जन्म भारत में होता है। पहचानेंगे तो नॉलेज से ना, और क्या देखेंगे? बाबा को कैसे पहचानेंगे? नॉलेज से, ज्ञान से। ज्ञान सुनकर ज्ञान सागर की याद स्वतः ही आती है। ब्राह्मणों में जब किसकी सोल आती है तो उनके भी बोलने से पहचानते हैं। बिगर बोलने पहचान कैसे हो सकती? बात करने से मालूम पड़ेगा बरोबर फलानी आत्मा है। शिव बाबा भी जब नॉलेज दे तब समझे कि शिव बाबा बोलते हैं। ज्ञान ये तो दे ना सके, सिवाय बाप के कोई समझा ना सके। कभी-कभी कोई कहते हैं हम शिव बाबा से बात करें, परंतु उनको पहचानेंगे कैसे? समझ भी नहीं सकेंगे। बुद्धि से समझना चाहिए, ये नॉलेज बाबा के सिवाय कोई दे नहीं सकता। देखो कहाँ कहाँ बच्चियाँ बिगर देखे तड़फ रही हैं शिव बाबा से मिलने के लिए। ज़रूर उनकी ताकत है जो खींचती है, कशिश होती है, तो उनको सफ़ेद पोश का साक्षात्कार कराते। इसलिए बाबा कभी हमारी ड्रेस बदलने नहीं देते। साक्षात्कार कराते हैं तो बाबा सफ़ेद पोशधारियों का कराते, तो बाबा कभी ड्रेस नहीं बदलने देते। उनकी नॉलेज से मालूम पड़ता।
बहुतों को भिन्न भिन्न प्रकार के साक्षात्कार होते, परंतु उनसे क्या फ़ायदा। तुम्हारा काम नॉलेज से है, ये नॉलेज कोई दे ना सके। सारा गुप्त पार्ट हुआ। कहते मैं आत्मा का रूप धारण कर इसमें प्रवेश हो जाता हूँ। तो ये नॉलेज इतनी बाबा ही देते हैं, हम थोड़े ही जानते थे। बाबा देखो कितनी कमाल करते, कहते मुझे अपना वारिस बनाओ। शिव बाबा कितनी कमाल करते हैं, कहते मुझे अपना वारिस बनाओ, मैं तुम्हारी इतनी सेवा करूँगा जो तुम्हारा बच्चा भी कभी नहीं कर सकेगा। मैं तुम्हें 21 जन्म के लिए राजभाग दूंगा, फिर भी अगर वारिस ना बनाई तो तकदीर कहा जाता। तुम बच्चियां जानती हो हम शिव बाबा से वर्षा लेने के लिए आए हैं। शिव बाबा को और बैकुंठ को तुम सिवाय दिव्य दृष्टि के देख ना सको। ज्ञान बिल्कुल क्लियर मिल रहा है। हमें बाबा राजयोग सिखाते हैं। ऊंचे से ऊंचा वर्षा है स्वर्ग की बादशाही, सो भी पढ़ाई से मिलती है। कोई भी राजयोग सिखा ना सके। बाबा आते हैं, पढ़ाई पढ़ाते हैं, बाबा के सिवाय कोई राजयोग सिखा ना सके। हम नर से नारायण बनते हैं। ये राजयोग सिखाते ही अंत में तब फिर सतयुग में राजा रानी बनेंगे। ये मुसलों की लड़ाई भी प्रसिद्ध है। गीता से देवी देवता धर्म स्थापन हुआ। उस समय और कोई धर्म नहीं था, वो सब कहाँ गए? विनाश हुआ। बिल्कुल सहज बात है। ट्रेन में तुम बच्चे बहुत सेवा कर सकते हो, फिर भी प्रजा तो बन जाएगी। गाड़ी का डिब्बा ही तुम्हारी प्रजा बन जाएगी। जब आप ट्रेन में जाते हो तो आपके पास टाइम होता है, जो भी लोग बैठे हैं उनको सुना सकते हो। तब बाबा कहते हैं वो स्वर्ग में जाने वाली आपकी प्रजा तैयार हो जाएगी। बैठकर सुनेंगे तो उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। लिटरेचर हाथ में होना चाहिए, साथ में लाडला श्री कृष्ण भी होना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्किलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, 21 जन्मों की तकदीर बनाने के लिए शिव बाबा को अपना वारिस बनाना है। हर कर्म से बाप, टीचर, सतगुरु तीनों का शो करना है। ज्ञान क्लियर मिल रहा है, इसलिए साक्षात्कार की आश नहीं रखनी है। साक्षात सर्वसमर्थ बाप हमारे साथ है, इसलिए विघ्नों से घबराना नहीं। ज्ञान क्लियर मिल रहा है, इसलिए साक्षात्कार की आश नहीं रखनी। साक्षात सर्वसमर्थ बाप हमारे साथ है, इसलिए विघ्नों से घबराना नहीं। वरदान है मेरा बाबा के स्मृति स्वरूप द्वारा समर्थियों का अधिकार प्राप्त करने वाले समर्थ आत्मा भव। मेरा बाबा के स्मृति स्वरूप द्वारा समर्थियों का अधिकार प्राप्त करने वाले समर्थ आत्मा भव। कल्प पहले की स्मृति आते ही बच्चे कहते तुम मेरे हो।
बाबा कहते तुम मेरे हो। इस मेरेपन की स्मृति से नया जीवन, नया जहान मिल गया और सदा के लिए मेरा बाबा इस स्मृति स्वरूप में टिक गए। इस स्मृति के रिटर्न में समर्थी स्वरूप बन गए। जो जितना स्मृति में रहते हैं उतना समर्थियों का अधिकार प्राप्त हो जाता है। जो जितना स्मृति में रहते उन्हें समर्थियों का अधिकार मिल जाता। जहाँ स्मृति है वहाँ समर्थी है, थोड़ी भी विस्मृति है तो व्यर्थ है। इसलिए सदा स्मृति स्वरूप सो समर्थ स्वरूप बनो। स्मृति स्वरूप सो समर्थ स्वरूप बनो, अर्थात स्मृति से शक्ति आती है। मेरे बाबा मेरे साथ हैं, इस स्मृति से समर्थ आत्मा बनो। स्लोगन है हार्ड वर्कर के साथ साथ स्थिति में भी हार्ड बनो। हार्ड वर्कर के साथ साथ स्थिति में भी मजबूत बनो। मातेश्वरी जी के महावाक्य, सृष्टि की आदि कैसे होगी? बहुत मनुष्य प्रश्न पूछते हैं, परमात्मा ने सृष्टि कैसे रची, आदि में कौन सा मनुष्य रचा? अब उसका नाम रूप समझना चाहते हैं। अब उस पर उनको समझाया जाता, परमात्मा ने सृष्टि की आदि ब्रह्मा तन से की, पहला आदमी ब्रह्मा रचा। तो जिस परमात्मा ने सृष्टि की आदि की, तो अवश्य परमात्मा ने भी इस सृष्टि में अपना पार्ट बजाया होगा। अब परमात्मा ने कैसे पार्ट बजाया? पहले परमात्मा ने सृष्टि को रचा, उसमें भी पहले ब्रह्मा को रचा। तो पहले ब्रह्मा की पवित्र आत्मा हुई, वही जाकर श्री कृष्ण बने, उसी द्वारा देवी देवताओं की सृष्टि की स्थापना की। तो दैवी सृष्टि की रचना ब्रह्मा तन द्वारा कराई। तो देवी देवताओं का आदि पिता ठहरा ब्रह्मा। ब्रह्मा सो श्री कृष्ण बनता है। वही श्री कृष्ण का फिर अंत का जन्म ब्रह्मा तन है। अब ऐसी सृष्टि का नियम चलता, वही आत्मा सुख का पार्ट पूरा कर दुख के पार्ट में आती है, तो रजोतमो अवस्था पास कर फिर शूद्र से ब्राह्मण बनते हैं। तो हमें ब्रह्मावंशी सो शिववंशी बच्चे सच्चे ब्राह्मण। अब ब्रह्मावंशी उनको कहते जो ब्रह्मा द्वारा अविनाशी ज्ञान लेकर पवित्र बनते हैं। इससे सिद्ध है इस सृष्टि का आदि पिता ब्रह्मा बाबा है। अच्छा, ओम शांति। आज हम सब अभ्यास करेंगे, मैं समर्थ आत्मा हूँ। मेरा बाबा इस स्मृति से समर्थ आत्मा की स्थिति का अनुभव करेंगे। एकाग्र हो जाएं। बाबा के मधुर बोल कानों में गूंजते रहें। मेरे बच्चे, बच्चे भी सम्मुख आकर कहते हैं, मेरा बाबा, मेरा बाबा।
दिल से मेरा बाबा कहने पर आत्मा में शक्तियां आती हैं, आत्मा समर्थ बनती है, व्यर्थ से मुक्त हो जाती है। शक्तियों से संपन्न बनने के लिए पुनः स्मृति में लाएं, मैं समर्थ आत्मा हूं, मेरे बाबा मेरे साथ हैं। उनसे शक्तियां अपने में आती अनुभव करें, मैं समर्थ आत्मा हूं। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। ओम शांति शांति।